In the last video lecture we studied for a flat surface कि जब कोई बॉडी किसी फ्लैट सरफेस पर क्या कर रही हो, मूव कर रही हो। आज की इस पार्ट में, वीडियो पार्ट में हम पढ़ेंगे कि अगर कोई इंक्लाइंड सरफेस पर बॉडी मूव कर रही है तो उसका मोशन किस तरीके से होगा। देखिए ये भी उसी तरीके से है, बहुत आसान है, बस थोड़े से चेंजेस यहाँ पर आएंगे। वो चेंजेस क्या हैं, बस वही चेंजेस आपको यहाँ पर पढ़ने हैं। तो पहला जो इसमें चेंज होगा आपके लिए वो क्या होगा, देखिए मैं एक मिनट दीजिए। ये आपकी कार हो गई, इसका जो मास है या वेट है वो नीचे की तरफ वर्टिकली डाउनवर्ड एक्ट करेगा, यानी कि mg जो है नीचे की तरफ एक्ट करेगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हमें पता है कि जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो किस तरफ एक्ट करेगी। जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो सरफेस के पैरेलल एक्ट करती है और अंदर की तरफ लगती है, है ना। जो सर्कुलर कर्व है उसके सेंटर की तरफ लगती है, इसलिए देखिए सेंटर ये फ्रिक्शनल फोर्स इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखा रखी है। इस फ्रिक्शनल फोर्स के हम क्या कर सकते हैं, कंपोनेंट कर सकते हैं, लेकिन अभी हम कंपोनेंट नहीं कर रहे। देखिए यहाँ पर इधर की तरफ आपको कंपोनेंट करके दिखा रखा है, ये फ्रिक्शनल फोर्स लग गई। अब हमने क्या मान लिया था, हमने ये माना था कि ये जो इंक्लाइंड सरफेस है ये थीटा डिग्री इंक्लाइंड है। अगर ये थीटा डिग्री इंक्लाइंड है तो मैंने आपको बताया था कि ये वाला एंगल भी थीटा होगा, और अगर ये एंगल थीटा है तो यहाँ पर ये वाला एंगल भी हम थीटा मान सकते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो इस तरीके से ये वाला एंगल थीटा हो गया और ये वाला एंगल थीटा हो गया। अब क्योंकि यहाँ एंगल थीटा है और ये डायरेक्शन है किसकी, फ्रिक्शनल फोर्स की, तो मैंने फ्रिक्शनल फोर्स के कंपोनेंट करे। एक कंपोनेंट आया इधर, वो क्या आया, एफ कॉस थीटा। दूसरा कंपोनेंट क्या आएगा, दूसरा कंपोनेंट इधर आएगा, वो क्या आ गया, एफ साइन थीटा। और इसी डायरेक्शन में क्या लग रही थी, जो वेट यानी कि फोर्स है वो एक्ट कर रही थी। इसके बाद नॉर्मल रिएक्शन कहाँ लग रही है भाई, नॉर्मल रिएक्शन इधर लग रही थी। नॉर्मल रिएक्शन भी इधर से थीटा एंगल बना रही थी, तो इसके कंपोनेंट भी मैंने कर लिए। इधर कौन सा कंपोनेंट आया, एन कॉस थीटा। यहाँ पर कौन सा आया, एन साइन थीटा। जिधर की तरफ थीटा होता है उधर की तरफ कॉस वाला कंपोनेंट आता है, जिधर की तरफ थीटा नहीं होता उधर की तरफ साइन वाला कंपोनेंट आता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब इतनी सारी फोर्सेज आ गई हैं, देखिए आपकी यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो एफ कॉस थीटा है ये सेंटर की तरफ जा रही है डायरेक्शन, ये जो डायरेक्शन है ये कर्व के सेंटर की तरफ जा रही है, और सेंटर की तरफ जो डायरेक्शन होती है वो सेंट्रीपिटल फोर्स की होती है। इसका मतलब हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो किस किस की वजह से होगी, देखिए दो फोर्सेस की वजह से होगी, एक तो है एन साइन थीटा और दूसरी है एफ कॉस थीटा। ऐसे ही यहाँ पर अगर आप वर्टिकल में स्टडी करते हैं तो वर्टिकल में भी तीन फोर्सेज आ रही हैं। एक फोर्स कौन सी है, एन कॉस थीटा, और दो फोर्सेज नीचे की तरफ हैं, F cos, F sine theta और एम जी।
अलोंग वर्टिकल तो कोई भी मोशन हो नहीं रहा, इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि एन कॉस थीटा किसके बराबर होगा, F sine theta plus M G के बराबर होगा, है ना। इसके बाद यहाँ पर अलोंग हॉरिजेंटल में मैंने बता ही दिया कि N sine theta plus F cos theta ये किसके बराबर होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर हो जाएगा। तो ये दो इक्वेशन कहीं लिखी हुई होंगी, मैं आप लोगों को अभी दिखाता हूँ। यहाँ पर ये डेरिवेशन है इसके लिए भी, हाँ देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ये, देखिए एन कॉस थीटा क्या है, ये तो अलोंग वर्टिकल हमने पढ़ा था और ये अलोंग हॉरिजेंटल हमने पढ़ा था। यहाँ पर, यहाँ पर क्या है कि जो फ्रिक्शनल फोर्स है, फ्रिक्शनल फोर्स क्या होगी, less than equal to mu S N होगी। तो हम यहाँ पर इक्वल मान करके चल लेंगे कि ये जो है ये इक्वल है, म्यू एस जो है म्यू एस एन के जो है इक्वल है। तो जब ये आप वैल्यू पुट करोगे इन दोनों इक्वेशंस में, यहाँ पर भी स्मॉल एफ आ रहा है और यहाँ पर भी आ रहा है, तो आपकी इक्वेशन चेंज आए, चेंज आएगा आपकी इक्वेशंस में। वो जो चेंज आएगा वो कुछ ऐसे होगा कि एक इक्वेशन तो कुछ इस तरीके से हो जाएगी और दूसरी इक्वेशन यहाँ ऐसे आ जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ पर हमने क्या किया, इस इक्वेशन में से देखिए दोनों टर्म्स में यहाँ पर भी और यहाँ पर भी एन कॉमन आ रहा है, तो आपने एन कॉमन लिया। एन कॉमन लेने के बाद इसकी वैल्यू फाइंड कर ली, तो वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर, M G upon cos theta minus mu sine theta. इतनी जो है एम की वैल्यू, एन की वैल्यू, नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। इतना आ गया। इसके बाद में क्या किया, substituting the value of N. देखिए एक मिनट रुकिएगा, ये जो एन की वैल्यू इतनी आई है ना, ये वाली वैल्यू ये कहाँ से आई है, इससे पहले जो हमने इक्वेशन पढ़ी थी इधर की साइड, मैं आपको वो इक्वेशन दिखा देता हूँ। ये देखिए ये है वो इक्वेशन। अगर मैं देखिए यहाँ पर सॉल्व करूँ थोड़ा सा, तो N cos theta minus mu S N sine theta is equals to कितना रह जाएगा, ये एम जी के बराबर रह जाएगा। दोनों में एन कॉमन आ रहा है तो मैं एन को कॉमन ले सकता हूँ। कितना बचेगा, cos theta minus mu S sine theta is equals to क्या आ जाएगा, एम जी के बराबर आ जाएगा। यहाँ पर एन किसके बराबर होगा, M G upon cos theta minus mu S sine theta के बराबर ये आ जाएगा। अब आप देखिएगा जो नीचे मैंने वैल्यू लिखी है, है ना, जो नीचे मैंने एन की वैल्यू दिखाई थी वो कुछ इतना ही होगी। चलिए ये देखिए, अब ज़रा आप यहाँ कंपेयर कीजिए, देखिए n is equals to M G upon cos theta minus mu S sine theta. ये जो एन की वैल्यू वहाँ से आई थी इसको इस इक्वेशन में हम क्या करेंगे, सब्सटीट्यूट करने का काम करेंगे। तो चलिए सब्सटीट्यूट करा देते हैं वैल्यू को। जब आप वैल्यू सब्सटीट्यूट करा दोगे तो आपके पास इतना आंसर आएगा, इस तरीके से इक्वेशन आ जाएगी। इस इक्वेशन को आप फिर से सॉल्व करिए, किसके लिए, वी मैक्स के लिए। तो वी मैक्स के लिए देखिए पहले कितना आंसर आया था, वी मैक्स के लिए पहले आंसर आया था म्यू एस आर जी जब हम फ्लैट सरफेस पर मूव कर रहे थे, लेकिन जब हम इंक्लाइंड सरफेस पर मूव कर रहे हैं तो फार्मूला ये हो गया है। ये फार्मूला कितना है, आर जी, अगर मैं इजी फॉर्म में लिखूं तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा, R G mu S plus tan theta upon one minus mu S tan theta, इस पूरी चीज़ का अंडर रूट, इस पूरी चीज़ का अंडर रूट हो जाएगा। अगर मान लीजिए जो सरफेस है वो फ्रिक्शनलेस है, यानी कि कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, तो ऐसे केस में कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। और अगर आप यहाँ पर ज़ीरो वैल्यू पुट कर देते हो तब, तब ये वी नॉट यहाँ पर कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा R G tan theta to the power half, यानी कि अंडर रूट में आएगा। मतलब at this speed frictional force is not needed at all to provide the necessary centripetal force. मतलब इतनी स्पीड पर फ्रिक्शनल फोर्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी सेंट्रीपिटल फोर्स के लिए, अगर कोई फ्रिक्शनल फोर्स नहीं होगी तब। ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर बता रखी है। अब इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए ये क्वेश्चन जो है इसी थ्योरी पर बेस्ड है जो हमने पढ़ा है। ये देखिए इसका आंसर भी यहाँ पर दे रखा है। तो इसके बाद सॉल्विंग प्रॉब्लम इन मैकेनिक्स, यहाँ पर इसके बाद कुछ प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व करने के लिए आती हैं। तो मैकेनिक्स में अब किस तरीके से सॉल्व होती हैं प्रॉब्लम वो यहाँ पर हम स्टडी करेंगे। ये आपका चैप्टर यहाँ पर ख़त्म हो गया। इसमें कोई क्वेश्चन दे रखा होगा तो मैं देखता हूँ, क्वेश्चन की हेल्प से आप लोगों को समझा दूंगा। क्वेश्चन तो एज सच कोई दे नहीं रखा यहाँ पर, एक मिनट रुकिएगा। देखिए ये यहाँ पर एक क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन 5.10। दो बॉडीज़ हैं, एक है टेन के जी मास की, एक है ट्वेंटी के जी मास की। स्मूथ सरफेस पर रखी हैं। स्मूथ सरफेस पर रखने का मतलब है कि म्यू एस की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। हॉरिजॉन्टल सरफेस यानी कि कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, इस केस में कोई भी फ्रिक्शन की वैल्यू नहीं है, ज़ीरो है। जो दोनों बॉडीज़ हैं are tied to each other with a light string, एक स्ट्रिंग से आपने इनको टाई कर रखा है। एक हॉरिजॉन्टल फोर्स लगा रहे हैं आप 600 न्यूटन की। ठीक है, पहले वाले पार्ट में आप देख रहे होंगे यहाँ पर, पहले वाले पार्ट में ए पर लगा रहे हैं, दूसरे वाले पार्ट में बी पर लगा रहे हैं, along the direction of string, string की डायरेक्शन में। तो आपसे पूछा है कि टेंशन कितनी होगी स्ट्रिंग में ईच केस के अंदर। देखिए एक बॉडी ये रही, ये बॉडी हो गई सपोज करिए टेन के जी मास की। इन दोनों को आपने क्या करा है, इन दोनों को आपने एक रस्सी से जोड़ दिया है इस तरीके से। जो दूसरी बॉडी है वो है ट्वेंटी के जी मास की। पहले वाला जो पार्ट है, देखिए एक मिनट रुकिएगा ज़रा, ये जो पहले वाला पार्ट है इसमें आपको कहा गया है कि ये फोर्स 600 न्यूटन की फोर्स आप ए पर लगा रहे हैं, ठीक है, ए पर लगा रहे हैं मतलब ये ए बॉडी है, यानी कि इस तरफ आप फोर्स लगा रहे हैं 600 न्यूटन की, ठीक है। आपसे पूछा गया है टेंशन कितनी होगी स्ट्रिंग के अंदर, तो ये जो स्ट्रिंग है इसके अंदर टेंशन पूछी है। मैंने आपसे बताया था जो स्ट्रिंग है उसके अंदर जो टेंशन होगी वो बॉडी से दूर जाते हुए होगी, यानी कि इधर, और इस बॉडी से दूर जाते हुए यानी कि इधर, ठीक है। ये एक सरफेस पर रखी हुई हैं दोनों की दोनों बॉडीज़ इस तरीके से। तो आपसे टेंशन पूछी जा रही है यहाँ पर कि टेंशन कितनी होगी। तो सीधी सी बात है, देखिए टेंशन कितनी होगी। अगर आप इस बॉडी के लिए कंसीडर करते हैं पहले ट्वेंटी के जी के लिए, ट्वेंटी के जी के लिए कंसीडर कर रहे हैं, इस बॉडी पर एक फोर्स लग रही है टेंशन, किधर लग रही है, लेफ्ट साइड में लग रही है, और बॉडी का मोशन भी किधर होगा, इधर ही होगा। अब बॉडी का अगर मोशन इधर होगा यानी कि क्या होगा, एसेलरेशन बॉडी का इसी डायरेक्शन में होगा, है ना, इस डायरेक्शन में ही एसेलरेशन होगा। तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि नेट फोर्स जो ट्वेंटी न्यू ट्वेंटी के जी है, इस पर नेट फोर्स कितनी लग जाएगी भाई, नेट फोर्स लगेगी एम ए, एम ए के बराबर लगेगी। अब यहाँ दो मासेज हैं तो ये इसलिए यहाँ पर मैं एम ए ना लिख करके एम टू ए लिख रहा हूँ। नेट फोर्स कितनी लग रही है, टेंशन के बराबर, तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, एम टू ए के बराबर यहाँ आ गई। एम टू, एम टू की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी, ए एसेलरेशन है पता नहीं, तो इसलिए हमने इसको एक इक्वेशन यहाँ पर मान लिया। इसके बाद अब क्या करते हैं, टेन के जी, टेन के जी पर देखते हैं फोर्सेस कौन कौन सी लग रही हैं। इस डायरेक्शन में तो एफ लग रही है और इधर पीछे की तरफ कितनी लग रही है, टी लग रही है। लेकिन अल्टीमेटली जो बॉडी का मोशन होगा वो किधर होगा, वो तो आपका लेफ्ट साइड में ही है, यानी कि एसेलरेशन जो है बॉडी का लेफ्ट साइड में है। तो यहाँ पर नेट फोर्स देखिए, अब की बार आपको और थोड़ा समझ में आएगा। नेट फोर्स जो हो जाएगी कितनी हो जाएगी, एम ए होती है। ये पहली बॉडी थी तो इसको मैंने एम वन ए लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर नेट फोर्स कितनी होगी, यहाँ नेट फोर्स होगी एफ माइनस टी। क्यों लिखा मैंने एफ माइनस टी, क्योंकि मोशन किधर हो रहा था, इस डायरेक्शन में हो रहा था मोशन, यानी कि इस डायरेक्शन में लगने वाली फोर्स अपोजिट फोर्स से क्या है, बड़ी है। That's why F minus T मैंने नेट फोर्स निकालने के लिए घटा दिया। एम वन की वैल्यू कितनी है, टेन है, तो ये कितना आ जाएगा, टेन ए आ जाएगा। अब इसके बाद क्या है, मैं जब वैल्यू पुट करूँगा एफ माइनस, देखिए टी की वैल्यू कितनी आई थी फर्स्ट इक्वेशन से, टी की वैल्यू आई थी twenty A is equals to कितना आ जाएगा, ten A. F is equals to कितना आ जाएगा, थर्टी ए। यहाँ पर एफ कितना है, सिक्स हंड्रेड बराबर थर्टी ए। इसे आप सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, ए, ए की वैल्यू आ जाएगी टू।
Two metre per second square A की वैल्यू आ गई। अब ये तो एसेलरेशन आया है, लेकिन आपने ये पढ़ लिया कि टी इज इक्वल टू कितना था, ट्वेंटी ए था, इक्वेशन वन में पढ़ा। तो आप टेंशन के लिए ए की वैल्यू रख दो टू, टेंशन कितना आ जाएगी, फोर्टी न्यूटन जो है टेंशन आ जाएगी। अब इसके बाद देखिए बी पार्ट में क्या कह रखा है, बी पार्ट में सेकंड पार्ट में कह रखा है कि जो फोर्स लगा रहे थे आप, ये फोर्स ए बॉडी पर नहीं लगा रहे, आप बी बॉडी पर लगा रहे हो। मतलब एक बॉडी ये रही, दूसरी बॉडी ये रही, इस बार आप जो फोर्स लगा रहे हो इधर लगा रहे हो 600 न्यूटन की, जो टेंशन होगी वो कहाँ होगी, रस्सी में ही होगी इस तरीके से, और यहाँ पर इस तरीके से लगेगी। सरफेस ये रहा, जो बॉडी का मोशन है इस बार वो किधर होगा, इधर होगा, <coughs> क्योंकि दोनों बॉडीज़ एक ही रस्सी से बंधी हुई हैं तो दोनों के अंदर सेम एसेलरेशन होगा, इसके अंदर भी ए होगा और इसके अंदर भी ए होगा। जैसे मैंने अभी ये वाला क्वेश्चन करा था, इसी तरीके से आप इसका ये दूसरा पार्ट करोगे क्वेश्चन का। ठीक है, ये आपका हो गया दूसरा होमवर्क आज का। अब इसके बाद इसी तरीके से देखिए बहुत सारे क्वेश्चन दे रखे हैं, ये सारे क्वेश्चन आप लोग ट्राई करना, जो क्वेश्चन नहीं हो पाएगा आप लोग पूछ सकते हो। ठीक है, ये हमारा चैप्टर यहाँ पर हो गया ख़त्म। ठीक, इसके बाद हम जो है आगे पढ़ते हैं, दूसरा चैप्टर पढ़ते हैं। एक मिनट में ओपन कर लेता हूँ। चलिए तो अब जो है हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं। जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है आपका work energy and power, chapter number six है ये। इसमें जो सबसे पहली चीज़ आएगी, जो सबसे पहले इसमें चीज़ आएगी वो होगी स्केलर प्रोडक्ट। ठीक है, स्केलर प्रोडक्ट होगा यहाँ पर पहला टॉपिक। तो पहला टॉपिक हम पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं, बस एक मिनट। ठीक है, <clears throat> स्टार्ट करते हैं स्केलर प्रोडक्ट। देखिए स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है, प्रोडक्ट जो होता है ना वेक्टर क्वांटिटीज़ में दो तरीके का होता है। अगर मान लीजिए कोई भी दो वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं आपके पास ए और बी, तो उनका जो स्केलर प्रोडक्ट है वो इस तरीके से रिप्रेजेंट करा जाता है। ठीक है, स्केलर प्रोडक्ट का जो दूसरा नाम होता है वो डॉट प्रोडक्ट होता है। अब इसे डॉट प्रोडक्ट क्यों कहा जाता है, क्योंकि इस प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए हम डॉट का यूज़ करते हैं। दूसरा इसका नाम स्केलर प्रोडक्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो इसका रिजल्ट आएगा, जो इसका रिजल्ट आएगा वो क्या होगा, वो एक स्केलर क्वांटिटी होती है। दैट मीन्स इसके अंदर जो होगा डॉट प्रोडक्ट, जब किसी दो चीज़ों का आप करोगे, किन्हीं दो वेक्टर्स का करोगे, तो उसमें डायरेक्शन नहीं होती है। ठीक है, सिर्फ आपको क्या मिलता है, मैग्नीट्यूड मिलता है, लेकिन डायरेक्शन बिल्कुल भी नहीं मिलती है। तो ये मतलब हुआ स्केलर प्रोडक्ट का। ठीक, स्केलर प्रोडक्ट आपने पढ़ लिया। अब इसके बाद देखिए इसका एक्सपेंशन पढ़ लेते हैं कि इसका एक्सपेंशन कैसे होगा। तो एक्सपेंशन के लिए मैं आपको बताता हूँ, मान लीजिए दो वेक्टर थे आपके पास, एक वेक्टर ये रहा, दूसरा वेक्टर ये रहा, ये ए है, ये बी वेक्टर है, इनके बीच में थीटा डिग्री एंगल बन रहा था।
तो अगर मुझे लिखना होगा कि ए डॉट बी तो मैं कैसे लिखूँगा? मैं लिखूँगा पहले तो ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड लिखा जाएगा, फिर बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड आ जाएगा और फिर आता है कॉस थीटा, यानी कि इनके बीच का जो एंगल था उसका कोसाइन आ जाएगा यहाँ पर। ए डॉट बी जो है ए बी कॉस थीटा के बराबर हो जाएगा। इसमें आगे देखते हैं आगे क्या टॉपिक है। ये देखिए यहाँ पर दिखा रखा है आपको कि ए डॉट बी, यहाँ पर देखो ये वेक्टर नहीं लगाते लेकिन बोल्ड में लिखते हैं। बोल्ड का मतलब क्या होगा कि वेक्टर फॉर्म रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये। तो हम कह सकते हैं A vector dot B vector कितना आ गया, ए बी कॉस थीटा यहाँ पर आ गया है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर देखो कोई भी डायरेक्शन नहीं है, है ना, इसलिए हम इसे क्या कह रहे थे, स्केलर प्रोडक्ट कह रहे थे। अब इसके बाद जो है आगे पढ़ते हैं, आगे क्या चीज़ है। आगे यहाँ पर इन्होंने ये बता रखा है कि जो स्केलर प्रोडक्ट होता है वो कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ फॉलो करता है। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये कि ये कम्यूटेटिव लॉ फॉलो करता है। कम्यूटेटिव लॉ क्या होता है कि ए डॉट बी किसके बराबर होगा, बी डॉट ए के बराबर होगा। इसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिविटी प्रॉपर्टी जो होती है इसको भी ये फॉलो करता है। मतलब अगर डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो आप किसी एडिशन के साथ, तो ये जो डॉट प्रोडक्ट होगा ये दोनों एडिशन के दोनों जो टर्म्स थे, जो कंपोनेंट्स थे, उनके साथ चला जाएगा। उसके बाद अगर आप किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो, रियल नंबर से, जैसे यहाँ पर आपने रियल नंबर लैम्डा ले रखा है, तो आपने डॉट प्रोडक्ट किया अगर लैम्डा के साथ, या हाँ डॉट प्रोडक्ट किया आपने लैम्डा के साथ, तो क्या हो जाएगा, जो डॉट प्रोडक्ट का आंसर था वो लैम्डा टाइम्स आ जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए आई जे के, ये आई जे के क्या हुआ करते हैं, ये यूनिट वेक्टर्स होते हैं। आपको मैं बता दूँ कि आई कैप जो होगा ये एक्स एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर होता है, जे कैप जो होता है ये वाई एक्सिस के अलोंग होता है, और जो के कैप होगा ये जेड एक्सिस के अलोंग हुआ करता है यूनिट वेक्टर। इनकी वैल्यूज़ कभी भी चेंज नहीं होती है। इनको आप यूनिट ऑर्थोगोनल वेक्टर्स भी कहते हो, यूनिट ऑर्थोगोनल वेक्टर्स भी इनको कहा जाता है। ये आपस में क्या होते हैं, देखिए आप आपस में एक्सिस जो होते हैं 90 डिग्री एंगल बनाते हैं एक दूसरे के साथ। तो इसी तरीके से जो आई जे के ये जो डायरेक्शन है, ये यूनिट वेक्टर्स हैं, ये भी आपस में एक दूसरे के साथ 90 डिग्री एंगल बनाते हैं। ये आपको याद रखना है। आपको ये भी याद रखना है कि जब same unit vectors, orthogonal unit vectors की डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो उनका रिजल्ट वन आता है, और जब डिफरेंट की करते हैं तो उनका रिजल्ट क्या आता है, ज़ीरो आता है। ये मैं आपको एक करके दिखा देता हूँ इनमें से। जैसे I डॉट आई किया तो आई का मैग्नीट्यूड कितना आएगा, वन, क्योंकि यूनिट वेक्टर है। दूसरे आई का मैग्नीट्यूड वन, क्योंकि यूनिट वेक्टर है। कॉस थीटा दोनों सेम डायरेक्शन में है, इसलिए थीटा कितना हो जाएगा, ज़ीरो। कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन, बाकी सब भी वन है, इसलिए आंसर आता है वन। इसलिए आपको यहाँ पर यह आंसर वन दिख रहा है। अब इसके बाद देखिए इसके बाद मैं आपको I डॉट जे निकाल करके दिखाता हूँ। आई का मैग्नीट्यूड वन, जे का मैग्नीट्यूड वन और एंगल इनके बीच में कितना है नाइन्टी, कॉस नाइन्टी ज़ीरो हो जाएगा, इसलिए सब कुछ क्या बना देगा, ज़ीरो बना देगा। तो आपको कैसे याद रखना है कि अगर सेम ऑर्थोगोनल वेक्टर्स हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट वन आ रहा है और अगर अलग-अलग हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो आता है। इस तरीके से आपको इसे याद रखना है। अब देखिए आगे क्या है इसमें, आगे देख लेते हैं। अब देखिए वेक्टर आपको इस तरीके से भी लिखा दिया जा सकता है कि जैसे ए वेक्टर दे रखा है आपको, तो कैसे लिख सकते हैं, A X I cap, A Y J cap, A Z K cap. इसी तरीके से बी वेक्टर लिख दिया। अगर आप इसका डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो देखिए डॉट प्रोडक्ट का रिजल्ट कितना आएगा, ये आ जाएगा A X B X plus A Y B Y plus A Z B Z, इतना आ जाएगा आंसर। इसके बाद देखिए आगे और क्या चीज़ दे रखी है। अगर किसी वेक्टर का आप डॉट प्रोडक्ट करते हैं उसी वेक्टर के साथ में, तो उसका आंसर हमेशा क्या आता है, स्क्वायर ऑफ द मैग्नीट्यूड। जैसे आप करना चाहते हैं A dot A, A dot A करना चाहते हैं तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ए स्क्वायर के बराबर आ जाएगा। ये आप डायरेक्ट जो है याद रख सकते हो। और अगर आपको वेक्टर्स इस तरीके से दे रखे हैं तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, इन सब का भी स्क्वायर का सम हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये दिखा रखा है ए डॉट ए अगर किया आपने तो ये कितना हो जाता है, ए स्क्वायर के बराबर हो जाता है। इसके साथ इन्होंने एक चीज़ और बताई कि दो वेक्टर, दो वेक्टर्स हैं उनका डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो आता है। कब ज़ीरो आता है, जब दो दो वेक्टर, दोनों वेक्टर आपस में क्या होंगे, परपेंडिकुलर होंगे, तो उनका डॉट प्रोडक्ट जो है ज़ीरो आ जाएगा। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट एक क्वेश्चन दे रखा है शायद यहाँ पर। हाँ जी ठीक है, तो क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पर उन्होंने, क्या कह रहे हैं, find the angle between force and displacement. देखिए फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट के बीच में क्या करना है, एंगल फाइंड करना है। दोनों के वेक्टर्स आपको दे रखे हैं, ठीक। तो आप क्या कर लीजिए, आप कर लीजिए एक काम कि F dot D, F dot D find कर लीजिए। एफ डॉट डी क्या होगा, एफ डी कॉस थीटा। ठीक है, यहाँ पर ये एफ क्या है, एफ वेक्टर का मैग्नीट्यूड है, तो मैग्नीट्यूड कितना आएगा, मैग्नीट्यूड आएगा, देखिए एफ वेक्टर, देखिए एफ वेक्टर ये दे रखा है, तो यहाँ पर इसका मैग्नीट्यूड अगर फाइंड करना है तो कितना होगा, देखिए यहाँ आई के साथ क्या है थ्री, थ्री का स्क्वायर कर देंगे, जे के साथ है फोर, फोर का स्क्वायर कर देंगे, के के साथ है माइनस फाइव, माइनस फाइव का स्क्वायर कर देंगे। इन सबको आप सॉल्व कर लो, आपके पास आंसर आ जाएगा, है ना। इन सबको आप सॉल्व कर लो और इसके बाद आपके पास जो है ना आंसर आ जाएगा। देखिए कितना आएगा, ये आएगा आपके पास फिफ्टी, अंडर रूट फिफ्टी आ जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से आप किसका मैग्नीट्यूड फाइंड कर सकते हो, डी वेक्टर का। इसका आंसर भी कितना आ जाएगा, फिफ्टी ही आ जाएगा जब आप लोग कैलकुलेशन करोगे। उसके बाद आप क्या करो, एफ डॉट डी कैलकुलेट कर लो। कैसे फाइंड करते हैं, दोनों वेक्टर्स दे रखे हैं, आई के साथ आई वाले की मल्टीप्लाई कर दो, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और माइनस फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। आंसर कितना आएगा यहाँ से सिक्सटीन। तो एफ डॉट डी भी आ गया आपके पास। अब आपको क्या करना है, अब आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है, F dot D is equals to F D cos theta, ये फॉर्मूला अप्लाई करना है। आप यहाँ से कॉस थीटा फाइंड कर लो, कितना होगा, F dot D upon F D. आपके पास इसकी वैल्यू है, इसकी भी वैल्यू है और ये वैल्यू भी है। तो देखिए सॉल्व करने के बाद कितना कितना आ जाएगा, यहीं देख लेते हैं हम। यहाँ पर ये सॉल्व करने के बाद आ जाएगा cos theta is equals to zero point three two. तो इसके बाद थीटा फाइंड करने के लिए क्या करेंगे हम, कॉस इनवर्स ले लेंगे। कॉस इनवर्स कितना आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री टू, इतना एंगल आ जाएगा आपका दो वेक्टर्स के बीच का। ठीक है, इसके बाद देखिए और क्वेश्चन में क्या पूछ रखा था, also find the projection, also find the projection of F on D. तो प्रोजेक्शन बतानी है, किसकी बतानी है प्रोजेक्शन, एफ वेक्टर की बतानी है डी वेक्टर पर। अब एफ वेक्टर की प्रोजेक्शन डी वेक्टर पर क्या होगी, देखिए सपोज करिए यहाँ पर अगर मान लीजिए ये एफ वेक्टर है, ये एफ वेक्टर है, तो एफ वेक्टर की प्रोजेक्शन ये डी वेक्टर है। तो डी वेक्टर पर प्रोजेक्शन क्या होगी, डी वेक्टर पर प्रोजेक्शन होगी, आप एफ वेक्टर से ऐसे करके एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो। यहाँ ये कितना आ रहा है, बी कॉस थीटा, क्योंकि ये बी मान करके लिखा था इन्होंने, आपने एफ माना है तो कितना आ जाएगा, एफ कॉस थीटा। तो जो फोर्स की क्या कहते हैं प्रोजेक्शन होगी डिस्प्लेसमेंट वेक्टर पर, वो कितनी हो जाएगी, एफ कॉस थीटा हो जाएगी। कैलकुलेट कर रखा होगा इन्होंने कहीं, एफ कॉस थीटा। चलिए जी, कैलकुलेट ही नहीं कर रखा, लेकिन मैंने आप लोगों को बता दिया, तो आप उस तरीके से इसको कर सकते हो। ठीक, अपने आप कर लीजिएगा आप इसको, नहीं होगा तो पूछ लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक क्या है, work and kinetic energy. And उन्होंने साथ में ये भी लिख रखा है कि work energy थ्योरम। तो ये है work energy थ्योरम, बहुत इंपॉर्टेंट है work energy थ्योरम। ठीक है, work energy थ्योरम हम पढ़ते हैं। देखिए क्या होगा work energy थ्योरम में, वर्क और एनर्जी के बीच में एक रिलेशनशिप सेटअप करेंगे हम, यहाँ पर कितनी होगी। देखिए ये आप कहाँ पर पढ़ते हैं, ये आप पढ़ते हैं थर्ड लॉ, नहीं नहीं थर्ड लॉ नहीं, थर्ड इक्वेशन।
थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन से आप लिख सकते हो कि v square minus u square is equal to two a s होता है। अगर कोई बॉडी मोशन में है जिसका एसेलरेशन ए है और डिस्प्लेसमेंट एस हो चुका है, कब? जब इनिशियल वेलोसिटी you से कितनी हो गई, वी हो गई। ऐसा हम कुछ लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए हमने क्या किया, दोनों साइड में वन अपॉन टू एम इतने से मल्टीप्लाई कर लिया, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दिया और इस साइड पर भी मल्टीप्लाई करा। अब देखिए टू ए एस पहले से था, वन अपॉन टू एम इससे मल्टीप्लाई करा तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा और सिर्फ एम ए एस आ जाएगा। एम ए, एम ए जो होता है फोर्स के बराबर होता है, यानी कि फोर्स इंटू क्या आ गया यहाँ पर, ये डिस्प्लेसमेंट आ गया। अब आपको पता है कि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हम किसे कहते हैं, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हम कहते हैं वर्क को। फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हम कहा करते हैं वर्क को। तो यहाँ पर ये देखिए one upon two M V square, one upon two M V square, और यहाँ पर ये कितना आ गया, एफ एस को मैंने क्या लिख दिया, एफ डॉट डी लिख दिया। F dot D, F dot D मैं कब लिख सकता हूँ इसको, एफ डॉट डी मैं तब लिख सकता हूँ इसको। देखिए अगर मैं इसे खोलता हूँ, एक्सपेंड करता हूँ तो इतना आएगा। अब F dot D F D के बराबर कब हो जाएगा, जब कॉस थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। और कॉस थीटा वन कब होगा, जब थीटा होगा ज़ीरो। यानी कि हम कह रहे हैं कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन क्या है, जब सेम होगी। जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन सेम होगी तब मैं इस एफ एस को क्या लिख सकता हूँ, एफ डॉट डी लिख सकता हूँ। और जो एफ डॉट डी होता है बच्चों वो किसके बराबर होता है, वो होता है वर्क के बराबर, वो होता है वर्क के बराबर। अगर इस फॉर्मूले को आप स्टडी करें तो ये काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को स्टडी करें तो ये भी काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है। ये इनिशियल है और ये फाइनल है, इसलिए यहाँ के एफ लिखा है, यहाँ के आई लिखा है, और एफ डॉट डी जो हो गया ये वर्क के बराबर हो गया। देखिए K F minus K I, K F minus K I कितना हो जाएगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, और किसके इक्वल आया, ये वर्क के इक्वल आ गया। यही क्या होती है हमारी work energy थ्योरम होती है। Work energy थ्योरम हमें यही बताती है कि जो वर्क है वो किसके बराबर होगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है। ये देखिए यहाँ पर इन्होंने लिख भी रखा है, work is done by a force on the body over a certain displacement. ये वर्क की डेफिनेशन इन्होंने दे रखी है यहाँ पर कि वर्क क्या होता है। वर्क होता है कि किसी फोर्स ने, कोई फोर्स जब किसी बॉडी पर लगती है और कुछ डिस्प्लेसमेंट होता है तब हम क्या कहते हैं कि वर्क हुआ है। वर्क कब हुआ है, जब कोई फोर्स किसी बॉडी पर लगी और बॉडी में कुछ डिस्प्लेसमेंट हुआ, उस केस में हम कहते हैं कि बॉडी के अंदर कुछ वर्क हुआ है या बॉडी ने कुछ वर्क किया है। यही हमारा जो है नेक्स्ट टॉपिक भी है बच्चों। इसके बाद एक क्वेश्चन यहाँ पर दिखा रखा है, ये work energy थ्योरम पर बेस्ड है, आप इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो आ गया वर्क। देखिए वर्क क्या चीज़ है, वर्क को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, डिफाइन करने का क्या तरीका है। एक तो यही तरीका था कि अगर किसी बॉडी पर फोर्स लग रही है और उसने डिस्प्लेसमेंट किया तो उसमें वर्क होता है। दूसरा जो तरीका है वो इसका जो फॉर्मूला आपने पढ़ा था एफ डॉट डी, डी यानी कि यहाँ पर ये डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट था, उस ऑब्जेक्ट ने डिस्प्लेसमेंट कवर किया डी, कब? जब उस पर फोर्स कुछ इस तरीके से लग रही थी एफ वेक्टर। यहाँ पर आप देख रहे हो कि एफ वेक्टर और डिस्प्लेसमेंट के बीच में थीटा एंगल है, ठीक है। तो अब देखो फोर्स तो लग रही है ऊपर की तरफ, लेकिन डिस्प्लेसमेंट हो रहा है सामने की डायरेक्शन में, तो ये तो गलत बात है, फोर्स भी सामने की तरफ लगनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, हम इस फोर्स का प्रोजेक्शन देखते हैं कितना होगा। देखिए इस फोर्स का प्रोजेक्शन यहाँ पर कितना होगा, एफ कॉस थीटा, अभी थोड़ी देर पहले पता लगाया था। अब एफ कॉस थीटा तो हो गई फोर्स हॉरिजेंटल में, और हॉरिजेंटल में डिस्प्लेसमेंट कितना है डी, ये कितना आ गया एफ डी कॉस थीटा, और एफ डी कॉस थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, एफ डॉट डी लिख सकता हूँ। तो इस तरीके से जो फोर्स आया, वर्क आया, ये किसके बराबर आ गया, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट से हमने एक दूसरी फॉर्म बना दी फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट, यानी कि dot product of displacement and force, ठीक है, ये बना दिया। अब इसके बाद आगे देखते हैं बच्चों आगे क्या चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको ये वर्क की डेफिनेशन दे रखी है, ये दे रखी है वर्क की डेफिनेशन, ठीक है। वर्क जो हो जाता है किसका डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट होगा इसलिए हम कह सकते हैं कि जो वर्क है वो क्या होगा, एक स्केलर क्वांटिटी होती है, यानी कि इसकी कोई भी डायरेक्शन नहीं होती है, ठीक है। ये सब चीज़ आपने यहाँ पर पढ़ ली है। इसके बाद देखिए वर्क, वर्क की जो है यहाँ पर अलग अलग यूनिट दे रखी है। अर्ग, अर्ग कहाँ पर होती है, सीजीएस सिस्टम में होती है। इसके बाद एक और दे रखी है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितने जूल होंगे, अर्ग में कितने जूल होंगे, कैलोरी में कितने जूल होंगे और किलोवाट आवर में कितने जूल होंगे। ये वर्क कह दो आप या एनर्जी कह दो, है ना, एनर्जी या वर्क, उसमें जूल और डिफरेंट यूनिट्स, इनके बीच में क्या रिलेशनशिप होती है वो यहाँ पर टेबल में दिखा रखा है, यहाँ से आप इसको पढ़ लेना। इसके बाद क्या कह रखा है आगे देखिए, ये कह रखा है यहाँ पर कुछ नो वर्क डन की कंडीशन लिख रखी है इन्होंने। देखिए ये नो वर्क इज डन, कोई भी वर्क नहीं होता है। कब नहीं होता है? द डिस्प्लेसमेंट इज ज़ीरो, जब डिस्प्लेसमेंट ना हुआ हो। दूसरा है फोर्स इज ज़ीरो, जब कोई फोर्स ना लगी हो। और तीसरी चीज़ है जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों हो रहे हों लेकिन दोनों आपस में क्या होंगे, परपेंडिकुलर होंगे, यानी कि दोनों आपस में 90 डिग्री होंगे, क्योंकि जो कॉस थीटा आएगा यानी कि कॉस 90 आएगा, ये क्या करा देगा, वर्क को ज़ीरो करा देगा। तो ये केसेस थे जब वर्क क्या हो सकता है, ज़ीरो हो सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए इसके बाद यहाँ पर ये लिखा हुआ है इन्होंने कि वर्क जो हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। जब थीटा क्या होगा ज़ीरो टू नाइन्टी तो वर्क होगा पॉजिटिव, और जब थीटा होगा नाइन्टी टू वन एट्टी तब वर्क क्या होगा, नेगेटिव होगा। इसके एग्जाम्पल्स भी हो सकते हैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स, आप लोग सोच करके देखिए कि कौन-कौन से एग्जाम्पल्स यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव वर्क के हो सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर वर्क का डायमेंशनल फार्मूला दे रखा है, एसआई यूनिट दे रखी है, ठीक है। ये भी कह रखा है कि ये आपके, जो थे ब्रिटिश फिजिस्ट थे, इनके नाम पर ये दे रखी है यूनिट, ठीक। इसके बाद यहाँ पर वर्क तो हमने डिस्कस कर लिया अच्छे से। इसके बाद जो है अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं। देखिए अगला टॉपिक यहाँ पर क्या है, अगला टॉपिक है यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, एनर्जी होती है। कहाँ पर होगी, बॉडी में होगी। एनर्जी होगी बॉडी में। किस बॉडी में होगी, जो बॉडी क्या कर रही है, मोशन कर रही है, उस बॉडी में जो एनर्जी होती है उसे काइनेटिक एनर्जी कहते हैं हम। काइनेटिक एनर्जी को के से डिनोट करेंगे और इसका जो फॉर्मूला होता है वो कुछ ये होता है। इसे तो छोड़िए आप, इसे याद रखिए। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है one upon two M V square. Kinetic energy जैसे वर्क एक स्केलर क्वांटिटी था, काइनेटिक एनर्जी भी एक स्केलर क्वांटिटी होती है। इसके बाद काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, kinetic energy of an object is a measure of work. तो काइनेटिक एनर्जी क्या बताती है, आपको वर्क के बारे में बताती है कि कितना वर्क किसी बॉडी ने किया है। ऐसा कैसे कह सकते हैं हम, भाई हमने क्या पढ़ा, work energy थ्योरम में पढ़ा कि final kinetic energy minus initial kinetic energy is equal to work. यानी कि काइनेटिक एनर्जी में जितना भी चेंज आएगा वो किसके बराबर होगा, वर्क के बराबर होगा। तो आप काइनेटिक एनर्जी में किसी भी बॉडी में काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज आ रहा है आप वो कैलकुलेट कर लो। इसका मतलब आप क्या कैलकुलेट कर लोगे, वर्क कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है। ये चीज़ है बस, और कुछ भी नहीं। इसके आगे देखते हैं। चलिए काइनेटिक एनर्जी पढ़ लिया। काइनेटिक एनर्जी की जो यूनिट होगी बच्चों ये ध्यान रखिएगा वो जूल ही हुआ करती है जैसे वर्क की थी, और डायमेंशनल फार्मूला हो जाएगा M L T M L two T minus two, जैसे वर्क का डायमेंशनल फार्मूला हुआ करता था। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है, work done by a variable force. अगर वेरिएबल फोर्स होती है तो वर्क डन का क्या फार्मूला होता है, देखिए अगर कांस्टेंट फोर्स लग रही होती है तो वर्क डन का फार्मूला ये हुआ करता था, लेकिन अगर फोर्स वेरिएबल है यानी कि अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग फोर्स लग रही है, तब जो फार्मूला होता है ये होता है delta W is equals to F X delta X. अब इस एफ एक्स का क्या मतलब है कि एफ जो है एक्स का फंक्शन है, यानी कि जैसे जैसे एक्स मतलब डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा आपकी फोर्स भी चेंज हो रही है, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर कौन सी फोर्स पढ़नी है, वेरिएबल फोर्स पढ़नी है, ठीक है। इसके बाद ये तो था कि जब डेल्टा एक्स जो है अच्छा खासा चेंज आ जाए उसमें।
अगर मान लीजिए डेल्टा एक्स में बहुत कम चेंज आ रहा है तो उस केस में क्या होगा, हम वर्क का फॉर्मूला इस तरीके से लिखेंगे इंटीग्रेशन की फॉर्म में, और लिमिट्स क्या आ जाएंगी, इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन तक जो फोर्स लगी F x into D x, ये हो जाएगा वर्क का फॉर्मूला। जब लिमिट क्या होगी, जब हम लिमिट, लिमिट अप्लाई कर देंगे कि डेल्टा टी टेंड्स टू क्या है, ज़ीरो है, उस टाइम पर, उस टाइम की हम बात कर रहे हैं। अब देखिए इसके साथ यहाँ पर एक चीज़ और दे रखी है कि आप क्या कर सकते हो, आप ग्राफ की हेल्प से भी वर्क कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ पर इस एक्सिस पर आपको फोर्स दे रखी है, इस एक्सिस पर आपको डिस्प्लेसमेंट दे रखा है। आप क्या कर लीजिए, किसी भी कर्व के नीचे का एरिया फाइंड कर लीजिए। जब आप एरिया फाइंड करते हो तो आपको क्या मिलता है, इस एक्सिस पर और इस एक्सिस पर जो चीज़ें हैं उनका प्रोडक्ट मिलता है, यानी कि एफ एक्स इंटू एक्स या एफ इंटू एक्स, यही कह दो। अगर मैं इसे यहाँ पर लिखूँ कि एरिया फाइंड करने से हमें क्या मिलेगा, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट मिलेगा, और फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वर्क के बराबर होता है। तो हम कह सकते हैं कि अगर वर्क फाइंड करना चाहते हैं, अ, फोर्स डिस्प्लेसमेंट ग्राफ से, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसके नीचे का एरिया फाइंड करना पड़ेगा। ये चीज़ है जो है हमें यहाँ पढ़नी पड़ेगी। इसके बाद में देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन दे रखा है, इस क्वेश्चन में आपको वर्क पूछा गया है कि वर्क फाइंड करिए, कितने डिस्टेंस से कितने डिस्टेंस तक वर्क कितना आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ये क्या दे रखा है इन्होंने, work energy थ्योरम आ गई है। देखिए दोबारा से, अ, work energy थ्योरम, बट इस टाइम पर क्या है, ये जो work energy थ्योरम है ये वेरिएबल फोर्स की वजह से हम पढ़ रहे हैं। पहले जो हमने work energy थ्योरम पढ़ी थी वो किसकी वजह से पढ़ी थी, वो तब पढ़ी थी जब फोर्स जो थी कांस्टेंट थी। अब की बार क्या है, वेरिएबल फोर्स है। तो देखिए वेरिएबल फोर्स के केस में किस तरीके से हम इसको डेरिवेशन को करेंगे। हम क्या करेंगे, हमें पता है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है one upon two M V square. तो हमने क्या कर दिया, डिफ्रेंसिएशन कर दिया काइनेटिक एनर्जी का, डिफ्रेंसिएशन कर दिया तो इस तरीके से लिखना पड़ेगा। अब m यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट, तो उसको बाहर लिख लिया हमने। ठीक है, m कॉन, देखिए one upon two M V square, यहाँ पर वन अपॉन टू और m ये दोनों ही कांस्टेंट हैं। We square का क्या करेंगे, डिफ्रेंसिएशन, वी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन आएगा टू वी, लेकिन v को आप फिर से डिफ्रेंसिएशन करोगे तो कितना आ जाएगा, d v upon d t. देखिए आप सोचोगे कि v का दोबारा डिफ्रेंसिएशन हम क्यों करेंगे, क्योंकि वेलोसिटी यहाँ पर वेरिएबल है, टाइम वेरिएबल है, टाइम वेरिंग है, मतलब टाइम के साथ साथ वेलोसिटी चेंज हो रही है। इसका मतलब जो आया है बाद में एक बार डिफ्रेंसिएशन करने के बाद, इसमें जो वेलोसिटी है ये कांस्टेंट नहीं है ना, और अगर ये कांस्टेंट नहीं है तो इसका एक बार और डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पर हमने डिफ्रेंसिएशन किया। अब देखो यहाँ पर ये जो टू है इससे आप ये टू कैंसिल कर दोगे, आपके पास क्या बचेगा, एक ये v बच गया यहाँ पर, यहाँ पर ये m बच गया और d v upon d t आ गया। इन्हीं चीज़ों को देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है।
D V upon D T, D V upon D T किसके बराबर हो जाएगा, ए के बराबर हो जाएगा। एम इंटू ए ये किसके बराबर आ जाएगा, एफ के बराबर आ जाएगा। ये जो वी लिखा हुआ था ये यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब v वेलोसिटी को हम क्या लिख सकते हैं, d x upon d t, यानी कि पोजीशन का डिफ्रेंसिएशन हम जो है लिख सकते हैं। आगे देखते हैं आगे क्या चीज़ें आई भाई इसमें। इतना आ गया। देखिए राइट साइड में क्या चल रहा था, राइट साइड में चल रहा था d k upon d t, इतना चल रहा था। अब देखिए दोनों ही तरफ डी टी है अपॉन में, तो इसको कंपेयर करके हमने हटा दिया। कितना बच गया, d k is equals to F d x बच गया। इसके बाद हमने दोनों तरफ इंटीग्रेशन किया और लिमिट्स क्या पुट कर दी, इधर काइनेटिक एनर्जी की लिमिट आएगी, इधर पोजीशन की लिमिट आएगी, क्योंकि इधर पोजीशन चेंज हो रही है, इधर काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही है, ठीक है। तो आपने ये डिफ्रेंसिएशन सॉरी इंटीग्रेशन किया। इंटीग्रेशन हमने पहले भी कर रखा है, है ना, जब हम इक्वेशंस ड्राइव करते हैं। तो जब आप इंटीग्रेशन करोगे इस तरीके से तो फाइनली आपके पास दोबारा से वही आंसर आ जाएगा कि K F minus K I is equals to W. देखिए ये जो होता है ये वेरिएबल फोर्स के लिए वर्क डन का फॉर्मूला होता है, तो आपने वर्क डन यहाँ लिख दिया। आंसर वही आएगा, बस करने का तरीका जो होगा वो अलग-अलग हो जाएगा, बाकी आंसर जो आता है वो सेम आता है। ये थी हमारी work energy थ्योरम एक वेरिएबल फोर्स की वजह से। इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं टॉपिक। इसके बाद बच्चों हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है पोटेंशियल एनर्जी। देखिए काइनेटिक एनर्जी आपने पढ़ा था कि काइनेटिक एनर्जी जो हुआ करती है वो किस त-, किस वजह से होती है, बॉडी में होने वाले मोशन की वजह से होती है। बिल्कुल इसी तरीके से जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो किस वजह से होती है, बॉडी की पोजीशन में अगर चेंज आता है, पोजीशन में चेंज आता है या उसके शेप में चेंज आता है, है ना, साइज़ में चेंज आता है, तो तब बॉडी के अंदर जो एनर्जी आ जाती है उसी एनर्जी को हम क्या कहते हैं, पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर आप दो तरीके की पढ़ने वाले हैं। एक तो आप पढ़ेंगे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी और दूसरा आप पढ़ेंगे elastic potential energy. Elastic potential energy आप पढ़ेंगे जहाँ पर स्प्रिंग को हम क्या कर देते हैं, एक्सपेंड कर देते हैं या कंप्रेस कर देते हैं। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी आप वहाँ पढ़ेंगे जब हम किसी बॉडी को क्या करते हैं, अगेंस्ट ग्रेविटी मूव कराया करते हैं। अगेंस्ट ग्रेविटी मूव कराने का मतलब है अर्थ से मान लीजिए हम किसी बॉडी को दूर ले जा रहे हैं, ये अर्थ है, अर्थ से किसी बॉडी को दूर लेकर के जा रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, इसके अंदर कौन सी एनर्जी आती रहेगी, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी आती चली जाती है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होगा वो होगा एम जी एच। एम यहाँ पर मास हो जाएगा, G acceleration due to gravity, और एच क्या हो जाएगी, बॉडी की हाइट हो जाएगी विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। जो एनर्जी की यूनिट, पोटेंशियल एनर्जी की यूनिट और डायमेंशनल फार्मूला है वो वही रहता है जो पहले हमने वर्क और काइनेटिक एनर्जी के लिए पढ़ा है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है अब वो देखते हैं क्या चीज़ है।
इसके बाद आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, यानी कि जो मैकेनिकल एनर्जी होती है इसका कंजर्वेशन हमें पढ़ना है। मैकेनिकल एनर्जी हम किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा बच्चों, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी, इन दोनों का जो सम होता है इसी सम को क्या कहा जाता है, मैकेनिकल एनर्जी कहा जाता है। कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी में हम ये पढ़ते हैं कि ये जो सम है एनर्जी का, मैकेनिकल एनर्जी जो है सम होता है इन दोनों का, ये मैकेनिकल एनर्जी क्या रहती है, कंजर्व्ड रहती है। कंजर्व्ड का मतलब क्या होगा बच्चों, कंजर्व्ड का मतलब होगा ये जो टोटल एनर्जी रहती है ये कांस्टेंट रहती है हमेशा। कभी भी अगर बॉडी, मान लीजिए किसी बॉडी को आपने उछाल दिया ऊंचाई पर, तो किसी भी पॉइंट पर आप चेक कर लीजिए, किसी भी पॉइंट पर, जैसे मैंने यहाँ तीन पॉइंट बनाए ए बी या सी, किसी भी पॉइंट पर चेक कर लीजिए, हर पॉइंट पर जो एनर्जी आएगी वो सेम ही आपको मिलेगी। कौन सी एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी। और मैकेनिकल एनर्जी होती क्या है, काइनेटिक प्लस पोटेंशियल का सम होती है। ये बात अलग है कि जैसे जैसे हाइट ऊपर की तरफ जाएगा पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती चली जाएगी और काइनेटिक एनर्जी घटती चली जाएगी, लेकिन इन दोनों का जो सम है यानी कि total energy that means mechanical energy, वो हमेशा क्या रहता है, सेम रहता है। तो ये है आपका कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी का स्टेटमेंट। इसके बाद में हम देखते हैं बाकी चीज़ें इसमें क्या दे रखी हैं। इसमें शायद प्रूफ करना है कि मैकेनिकल एनर्जी जो है कंजर्व्ड रहती है। हाँ जी, यही सब चीज़ें हैं कि मैकेनिकल एनर्जी जो है कंजर्व्ड रहती है, ये यहाँ पर इन्होंने प्रूव कर रखा है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये फिगर आपको यहाँ पर यूज़ करनी होगी। ये इसका जो कंजर्वेशन है इसके लिए फिगर हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये जो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी था, अब इसका हम एक डेरिवेशन कर लेते हैं, डिराइव करके इसको हम प्रूव कर लेंगे कि ये जो है असल में होता है कि टोटल एनर्जी जो है कभी भी चेंज नहीं होती है ड्यूरिंग मोशन, ये हमेशा क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है। तो उसके लिए हमने यहाँ पर क्या कर लिया बच्चों, यहाँ पर हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी वर्टिकल, तीन पॉइंट मान लिए हमने ए बी और सी, और तीनों पॉइंट पर कुछ वेलोसिटी ले ली। एक बॉडी ली सबसे पहले हमने, बॉडी जो है एम मास की है और वो नीचे वर्टिकली जो है फॉल करना स्टार्ट करेगी। ए पॉइंट से स्टार्ट कर रही है इसलिए इसकी इनिशियल वेलोसिटी जो होगी वो ज़ीरो होगी। जैसे जैसे ये नीचे की तरफ मूव करेगी बी पॉइंट तक आते आते कुछ वेलोसिटी हो जाएगी, वो वी बी मान ली हमने, और सी पॉइंट पर जो वेलोसिटी हो जाएगी वो हो जाएगी वी सी। जो डिस्टेंस है ए और बी के बीच का वो वाई है और बी और सी के बीच का है एक्स डिस्टेंस। अब ए पॉइंट पर हम जो है फाइंड करना स्टार्ट करते हैं तो कितना आया, काइनेटिक एनर्जी तो आ जाएगी ज़ीरो क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो थी, और पोटेंशियल एनर्जी के लिए हम एम जी एच का फॉर्मूला लगा देंगे। हाइट कितनी है, एक्स प्लस वाई है, तो इसलिए एक्स प्लस वाई हमने लिख दिया यहाँ पर। टोटल एनर्जी हमारे पास आ गई M G Y plus M G X. अब बी पॉइंट पर हमने फाइंड किया, बी पॉइंट पर पहले काइनेटिक एनर्जी फाइंड की, हमें वेलोसिटी नहीं पता था तो इसलिए हमने क्या करा, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लगाया कि भाई V square is equal to U square plus two A S होता है।
वहाँ से काइनेटिक एनर्जी हमारे पास आ गई कितना, एम जी वाई आ गई। इसके बाद पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करी, एम जी एच फार्मूला लगाया। अब अगर आप बी पॉइंट देखोगे तो कितनी हाइट पर है, एक्स हाइट पर है, तो एच की जगह पर क्या आ गया, एक्स, और टोटल एनर्जी फिर से कितनी बन गई, M G X plus M G Y बन गई। इसके बाद सी पॉइंट पर देखिए, सी पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, इतनी। दोबारा से हमने थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन की हेल्प से वैल्यू फाइंड कर ली, कितना आया काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी आई M G X plus M G Y. Potential energy कितनी आई सी पॉइंट पर, ज़ीरो। और इस तरह से टोटल एनर्जी फिर से कितनी आ गई, M G X plus M G Y. मतलब तीनों पॉइंट पर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या आ रही है, सेम आ रही है। यही चीज़ प्रूव करती है कि टोटल एनर्जी यानी कि मैकेनिकल एनर्जी जो रहती है वो कंजर्व्ड रहती है नेचर के अंदर, कभी भी चेंज नहीं होती है। तो ये चीज़ हमने यहाँ पर प्रूव कर दी। इसके बाद में आगे जा कर के ये तो न्यूमेरिकल है, यहाँ पर न्यूमेरिकल आप करके देख सकते हैं। यहाँ पर इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है, potential energy of a spring. Spring में पोटेंशियल एनर्जी कितनी होती है इसके बारे में हमने थोड़ा पहले डिस्कस किया था जब वेरियस फोर्सेस के बारे में हम पढ़ रहे थे, तो हमने उसमें ये डिस्कस करा था कि मान लीजिए अगर आप कोई भी स्प्रिंग है तो स्प्रिंग में आप क्या कर रहे हैं, एक्स डिस्प्लेसमेंट कर रहे हैं, या तो आप उसे एक्सपेंड कर रहे हो या आप उसमें क्या कर रहे हो, कंप्रेशन कर रहे हो। मान लीजिए डिस्प्लेसमेंट एक्स आया तो उसमें जो रीस्टोरिंग फोर्स डेवलप होगी, ये रीस्टोरिंग फोर्स है। रीस्टोरिंग फोर्स किसे कहते हैं, रीस्टोरिंग फोर्स उसे कहते हैं जो फोर्स बॉडी को रीस्टोर करने के काम आती है। यानी कि जैसे यहाँ पर स्प्रिंग है तो स्प्रिंग को अपने ओरिजिनल शेप में जो फोर्स लेकर के आएगी उसे हम रीस्टोरिंग फोर्स कहते हैं। तो रीस्टोरिंग फोर्स यहाँ पर क्या है, माइनस एक्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। ये माइनस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब ये है कि रीस्टोरिंग फोर्स की जो डायरेक्शन होगी वो डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन के अपोजिट होगी। तो यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटा करके इस तरीके से जो फॉर्मूला बनता है वो बनता है रीस्टोरिंग फोर्स का F is equal to minus K X. देखिए जैसे एग्जाम्पल लेते हैं हम यहाँ का, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में है, स्प्रिंग फैल जाएगा, फैल जाएगा तो उसमें एक रीस्टोरिंग फोर्स डेवलप होगी जो उसे ओरिजिनल पोजीशन में लाएगी। ओरिजिनल पोजीशन में जाने के लिए इस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो रीस्टोरिंग फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, इसीलिए हमने लिखा था कि एफ प्रोपोर्शनल माइनस एक्स। ठीक है, ठीक है। तो अब तो ज़बान भी जो है ना <laughs> लड़खड़ाने लगी बोलते बोलते, बहुत देर से मैं बोल ही रहा हूँ, चालीस मिनट का लेक्चर हो गया लगभग ये। ठीक है, इसके बाद अब देखिए पोटेंशियल एनर्जी में हमने ये तो देख लिया कि रीस्टोरिंग फोर्स कितना होगी। अब उसको जो रीस्टोरिंग फोर्स लग रही थी, यानी कि अगर स्प्रिंग की हमें ओरिजिनल पोजीशन लानी है, या एक काम कह सकते हैं हम कि अगर कोई स्प्रिंग है उसको हमें पुल करना है, उसे एक्सपेंड करना है, तो कितना वर्क होगा उस टाइम पर। तो वर्क के लिए हमने क्या करा, यहाँ पर फार्मूला लगा दिया। ये फार्मूला कौन सा है, ये फार्मूला है वेरिएबल फोर्स का फार्मूला, कि वेरिएबल फोर्स की वजह से कितना वर्क करना पड़ता है। यहाँ पर लिमिट्स देखिए हमने कहाँ से क्या लिखा है, ज़ीरो से लेकर के एक्स एम। मान लीजिए कोई स्प्रिंग था, उसको आपने एक्सपेंड करा तो कहाँ से करा, ज़ीरो से करा था, कहाँ तक, एक्स एम तक, मतलब एक्स एम, ये ये एक्स एम आप उसके अंदर क्या लेकर के आए, डिस्प्लेसमेंट लेकर के आए, इसलिए यहाँ पर आपने एक्स एम लिख दिया। यहाँ पर आप एफ एस की वैल्यू लिख देंगे, यानी कि रीस्टोरिंग फोर्स की वैल्यू लिख देंगे, और उसके बाद जो है आप क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे। वर्क आपके पास आ गया, वर्क कितना आ गया, माइनस के के माइनस के X M square upon two, इतना जो है ये यहाँ पर वर्क आ गया। अब देखिए यहाँ पर ये क्या कर दिया हमने, प्लस कर दिया। प्लस क्यों किया, उसका रीज़न देखिए आपको यहाँ पर मिलेगा। ये देखिए दिस एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, this expression may also be obtained by considering the area, इसे छोड़िए। Note that the work done by the external force pulling F is equals F is positive since it overcomes the spring force. देखिए क्या है, ये जो आपने वर्क कैलकुलेट करा है ये रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से है, जो कि स्प्रिंग को खींचने की वजह से कहाँ एक्ट कर रही थी, इस डायरेक्शन में लग रही थी, क्योंकि स्प्रिंग को अगर ओरिजिनल पोजीशन में लाना है तो इस डायरेक्शन में फोर्स लगानी पड़ेगी। लेकिन हमने क्या किया था, जो हमने एक्सटर्नल फोर्स लगाई थी वो किस तरफ लगाई थी, इस तरफ लगाई थी। एक्सटर्नल फोर्स की जो डायरेक्शन है रिस्टोरिंग फोर्स के क्या है, अपोजिट है, इसलिए जो वर्क एक्सटर्नल फोर्स करेगी वो कितना हो जाएगा, निगेटिव ना हो करके वो हो जाएगा पॉजिटिव, और कितना होगा, W is equals to one upon two K X M square. इसी वर्क को आप कैसे लिख देते हैं, कभी-कभी, कभी-कभी क्या मोस्ट ऑफ द केसेस में आप इसे ऐसे भी लिख देते हैं कि one upon two K X square. अब जितना भी आपने ये स्प्रिंग को एक्सपेंड कराने में वर्क करा, ये उसकी पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाता है, जिसको हम यू से डिनोट करते हैं, और फॉर्मूला हो जाएगा U is equal to one upon two K X square. ठीक, तो ये जो था ये आ गई पोटेंशियल एनर्जी स्प्रिंग के अंदर। इस पोटेंशियल एनर्जी को हम नाम क्या देते हैं, इस पोटेंशियल एनर्जी को हम नाम देते हैं इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था। ग्रेविटेशनल इससे पहले पढ़ ली थी, उसका फॉर्मूला कितना आया था, एम जी एच आया था, और यहाँ पर फॉर्मूला कितना आ गया, यहाँ पर फॉर्मूला आ गया one upon two K X square, इतना फॉर्मूला यहाँ पर ये आ गया। ठीक है जी, चलिए इसके बाद अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पर एक कंजर्वेटिव फोर्स ऐसे करके लिख रखा है, ये हम अगले वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे, आज जो है यहीं तक करते हैं। ठीक है, तो अगले वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताता हूँ कहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे वेरियस फॉर्म्स ऑफ एनर्जी से। ठीक है, इसके बाद आगे का जो पार्ट है इस चैप्टर का वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तब तक आप यहाँ तक के नोट्स बना लीजिएगा और अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। Thank you very much.